Hello guys, this side Anand Singh Rajput. आप देख रहे हो अपना चैनल JESSICA EDU और आज हम सबका है बहुत ज़बरदस्त लेसन जो कि हम सबका chemistry है, that is atom and molecule. और ये लेसन हम सबका बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। अब मैं इतनी बार इसको बहुत क्यों लगा रहा हूँ, because आप तो इसको अगर अच्छे से नहीं पढ़े रहेंगे ना, यही chemistry का बेसिक पूरा फॉर्म करेगा ये लेसन ATOM AND MOLECULE. अगर इसको आप आगे नहीं पढ़ोगे ना तो आगे चल के आपको दिक्कत होगी, आगे नहीं ज़्यादा नहीं, आपको क्लास टेंथ में ही दिक्कत होगी, फिर भाग के आओगे, ठीक है, फिर वीडियो देख, देखोगे। इसीलिए अच्छा यही होगा कि अभी से स्ट्रॉन्ग कर लो इसको, ओके। तो हम सबका लेसन है बहुत प्यारा सा atom and molecule, atom and molecule, ठीक है। अब ATOM AND MOLECULE है, इस, इसके बारे में हमको फर्दर, अ, मतलब पढ़ना ही है इसको। एटम मॉलिक्यूल होता क्या है हम सबका, ओके। तो what is the difference between atom and molecule, let's see, देखते हैं क्या होता है। एटम इधर मॉलिक्यूल, ATOM AND MOLECULES क्या होते हैं ये, चलो समझते हैं क्या होता है एटम, क्या होता है मॉलिक्यूल। चलो आप तो इस टर्म से तो जरूर फैमिलियर होंगे, क्या है ये, हाइड्रोजन, इससे भी जरूर फैमिलियर होंगे, ऑक्सीजन, ठीक है। What is this, oxygen और हाइड्रोजन है ये क्या? हम टॉपिक पे यही, इसी पे आएँगे, हम एटम की ही बात कर रहे हैं, ओके। बाद में नेक्स्ट हम सबका चलेगा मॉलिक्यूल। अभी थोड़ा ओवर मैं इस पे हिंट दे रहा हूं कि होता हो इसमें क्या क्या है, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन है आपका, ये ऑक्सीजन है, तो ये है क्या, hydrogen, hydrogen, helium, lithium, barium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, ये सब है क्या? हाइड्रोजन ऑक्सीजन ये है क्या? They are element, they are element, okay. अच्छा, हाइड्रोजन आपको कुछ इस प्रकार से दिखता है ना, ऑक्सीजन कुछ इस टाइप से आप फैमिलियर हैं इससे, इस टर्म से। तो एट, देखो एटम बोलते किसे हैं, एलिमेंट के स्मॉलेस्ट एंटिटी को, एलिमेंट के स्मॉलेस्ट एंटिटी को दैट इज कॉल्ड एटम। इस एलिमेंट के स्मॉलेस्ट एंटिटी को हम क्या बोलते हैं, एटम बोलते हैं। सपोज करो ये, ये मानो ये कि इसमें हम क्या भर दिए हैं, सोडियम। क्या भरे, छोटे छोटे मोटे छोटे छोटे लड्डू ऐसे जो आपको दिख रहे हैं, ये आपके क्या हैं, ये मान लो ये किसके एटम, ये मान लो कि सोडियम है आपका।
क्या है ये? सोडियम। ओके, अच्छा, एक अगर इसमें से आप किसी भी छोटे मोटे, ये जो बड़े छोटे ये सब लड्डू हैं, इसमें में से अगर आप निकाल लोगे तो ये है क्या? ये सोडियम के एटम है। यानी कि एलिमेंट के, एलिमेंट के स्मॉलेस्ट एंटिटी को आप क्या बोलोगे? ये हम सबका होगा एटम। अभी मैं पूरा डीपली इसको नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, आगे समझेंगे। बस atom and, atom and molecule हम सबका जब लेसन ही है तो थोड़ा सा ओवर हिंट में दे दे रहा हूँ इसको। ओके, अच्छा, इसको मैं लिख ही दे रहा हूँ। एक पॉइंट इसमें क्या बनेगा? Smallest, smallest entity, smallest entity of element, smallest entity of element called क्या होगा जी? एटम। ठीक है, एटम बम नहीं जी, एटम है। ठीक है, तो ये हो गया हम सबका, ये एटम होता है, यानी इस एलिमेंट के स्मॉलेस्ट एंटिटी को हम क्या बोलते हैं? एटम। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रोसीड हम करते हैं, मॉलिक्यूल हम सबका क्या होता है। ठीक है, ये तो पहला हो गया ये एटम, दूसरा है हम सबका मॉलिक्यूल। क्या होता है सर मॉलिक्यूल? लेट्स सी, देखते हैं इसको भी। हम मान लेते हैं कंपाउंड लेते हैं, ठीक है, एक इसमें कंपाउंड लेते हैं। कंपाउंड में एग्जांपल में हम क्या ले लें जी, एक ले लेते हैं हम एग्जांपल में एच टू ओ। क्या लेते हैं? H two O. सपोज करो कि एक गिलास मैंने लिया, गिलास में मैंने क्या भर दिया? पानी। ठीक है, that is, that is H two O, मैंने इसमें फुल फिलअप कर दिया। ठीक है, इसमें मैंने क्या भर दिया? एच टू ओ। अच्छा, तो ये एच टू ओ है, ओके, तो एच टू है तो कैसे बना है? इसमें आप जानते हो टू एटम इसमें क्या है? हाइड्रोजन के इसमें मौजूद है। ठीक है, एक एटम इसमें किसका है? ऑक्सीजन का है। अच्छा, जब ये दोनों आ, ये सब जब आपस में फॉर्म करेंगे, जब आपस में मिल जाएँगे एटम एटम, ये दो या दो से अधिक जब एटम मिलेंगे तो बनेगा क्या हम सबका? एच टू ओ। और यही क्या होता है हम सबका? यही होता है हम सबका कंपाउंड। ये तो हो गया कंपाउंड, ये बना क्या? कंपाउंड हम सबका बना। ठीक है, और इस कंपाउंड के स्मॉलेस्ट एंटिटी को हम क्या बोलते हैं? मॉलिक्यूल। क्या बोलते हैं इसको? मॉलिक्यूल बोलते हैं। बात समझ में आ गई? चलो, तो यहाँ दो या दो से अधिक एटम मिलके बने हैं ना, यहाँ पे तो एक ही एक एटम था, हाइड्रोजन का एक एटम है, ठीक है, ऑक्सीजन का भी एक एटम है, ठीक। और यहाँ पे क्या है, दो या दो से अधिक एटम मिलके कंपाउंड बन गए, वो कंपाउंड के स्मॉलेस्ट एंटिटी को हम क्या बोलते हैं? मॉलिक्यूल। ओके, और इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं, where, uh, where more than one atom, uh, chemically combine each other, okay, और उसको हम क्या बोलेंगे? मॉलिक्यूल बोलेंगे। फॉर एग्जांपल इसको मैं लिख ही दे रहा हूं, where more than one atom, Where more than where more than one atom that is that is chemically that is chemically that is chemically combined that is chemically combined to form to form क्या बनाएगा ये? मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल्स ठीक है? Where more than one atom that is chemically combined combination और इसी केमिकली कॉम्बिनेशन को हम क्या बोलेंगे? हम मॉलिक्यूल बोलेंगे, या आप ऐसे भी बोल सकते हो smallest entity smallest entity of compound of compound is called क्या बोलेंगे जी? मॉलिक्यूल इसको मॉलिक्यूल बोलेंगे ओके तब यहाँ पे मैंने बस इसको क्या कर दिया है, मैं थोड़ा सा हिंट दे दिया हूँ ओके अब इसमें तो हम डेप्थ में पूरा पढ़ेंगे कि होता क्या क्या है इसमें ओके तो चलो देखते हैं आगे। और ये तो हम सबका हुआ मॉलिक्यूल हुआ एटम हुआ, थोड़ा सा डिफरेंस अगर आपको पता हुआ, ठीक है तो आगे नेक्स्ट हम प्रोसीड करते हैं ओके तो अब इसमें क्या किए हैं, दो साइंटिस्ट थे, एंटोइने लेवाइजर थे, एक जोसेफ प्राउस्ट थे। तो इन्होंने क्या हुआ था, केमिकल केमिकल जो केमिकल रिएक्शंस होता है, इसको आगे ले जाने का काम, पीक पीक लेवल पे पहुँचाने का काम Antoine Lavoisier and Joseph Proust ये दोनों ने किए थे। क्या दिए थे? लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन दिए थे, ठीक है। अब उसमें भी दो टाइप के आएँगे, तो चलो देखते हैं। I hope अभी ये हल्का फुल्का समझ में आया होगा आपको, नहीं समझ में आया फिर भी कोई दिक्कत नहीं, अभी हम आगे समझाते हैं इसको बढ़िया से। चलो देखते हैं। दो साइंटिस्ट थे मैंने बताया, Antoine Antoine L Lavoisier Antoine L Lavoisier and Joseph and Joseph Proust. ये दोनों साइंटिस्ट ने क्या किया, केमिकल कॉम्बिनेशन दिया अपना, ठीक है। केमिकल कॉम्बिनेशन मतलब क्या होता है, फॉर फॉर एग्जांपल जैसे कि यहाँ पे मैं बोल दूँ कि टू टू एटम ऑफ मैंने हाइड्रोजन लिया, दो एटम मैंने हाइड्रोजन का लिया, ठीक है, एक एटम मैंने ऑक्सीजन का लिया। ये जब दोनों आपस में मिलेंगे फॉर्म प्रोडक्ट क्या बनाएँगे हम सबका, वन वन मोलिक्यूल ऑफ वाटर बनाएँगे। मतलब एक मॉलिक्यूल क्या बना रहे हैं, ये वाटर बना रहे हैं, एक वाटर मॉलिक्यूल बना रहे हैं। जैसे दो एटम यहाँ पे हाइड्रोजन, एक एटम ऑफ ऑक्सीजन लिए हैं, ठीक है। तो ये दोनों बनाए क्या, वन वाटर मॉलिक्यूल बनाए। ओके, तो ये हम सबका हो गया केमिकल रिएक्शन। मतलब ये रिएक्टेंट होता है, ये आपका लिख दे रहा हूँ, ये आपका रिएक्टेंट है, ये आपका क्या निकला, प्रोडक्ट। तो ये तो हम जानते ही थे, लेकिन इन्होंने थोड़ा सा और इसको मॉडिफाई करने का काम किया कि मतलब इसमें क्या-क्या होते हैं, अच्छे से इसको डिफाइन करके बताएँ। तो Antoine Lavoisier and Joseph Proust ने, ठीक है, दो इसमें दिए हैं, इसमें दो इनका, आ, मतलब योगदान है इनमें दो चीज़ों का। तो इसमें सबसे पहला आपका, पहला वाला आपका है law of conservation of mass, ठीक है। सबसे पहला जो इन्होंने दिया था लॉ ऑफ, अच्छा इन्होंने सबसे पहले लिख ही दे रहा हूँ, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन इन्होंने दिया क्या था, इधर लिख दे रहा हूँ एक मिनट, जो दिए हैं उसको पहले लिख दे रहे हैं ना तो फिर कंफ्यूज हो जाए आप। लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन दिए थे, ठीक है। इन्होंने क्या दिया था, एंटोइने लेवोइजर और कौन, प्राउस्ट, ठीक है, इन दोनों ने दिया था law of chemical, law of chemical combination, law of chemical combination इन्होंने दिया। तो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन के, ठीक है, इनमें भी दो पार्ट्स में इन्होंने डिवाइड किया कि इसमें होता क्या क्या है लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन में। सबसे पहला पार्ट और दूसरा पार्ट इन्होंने इसको डिवाइड किया। ओके, तो पहला इसमें जो निकल के आया था, ठीक है, law of conservation of mass था, और दूसरा था लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, ठीक है, law of, law of, law of conservation of mass, और दूसरा आपका ये निकल के आया था, ठीक है, law of, law of constant, law of constant proportion, law of constant proportion. Okay, अच्छा, law of, law of conservation mass क्या है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन क्या है, चलो इसको हम समझेंगे, ठीक है। दिया किसने था, लेवोइजर एंड, लेवोइजर एंड प्राउस्ट, इन्हीं दोनों वैज्ञानिक ने दिया था, Antoine L Lavoisier and Joseph Proust, इन दोनों साइंटिस्ट ने इसको दिया था, law of conservation of mass and law of constant proportion. Okay, तो इसको सबसे पहले नोट करो, फिर हम आगे प्रोसीड करते हैं। ओके, करो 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 इसको जल्दी। तो I hope इतना हुआ होगा। तो चलो एक एक हम इसको एक इसको उठाते हैं, फिर दूसरे इसको हम देखेंगे, ठीक है। Law of conservation of mass क्या बोलता है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन क्या बोलता है। तो इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ, लेकिन ध्यान देंगे एंटोइन लेवोइजर एंड प्राउस्ट ने ही इसको दिया था, ओके। तो चलो आगे प्रोसीड करते हैं। सबसे पहला हम सबका क्या है, law of conservation of mass क्या बोलता है, चलो देखते हैं इसको। पहला law of law of conservation of mass, ठीक है, law of conservation of mass क्या बोलता है, it state that it it state that it state that mass can mass can neither mass can, ये बोलता क्या है, law of conservation of mass क्या बोलता है हम सबका, it state that mass can neither be created nor be destroyed in a chemical reaction, okay. ये हम सबका बोलता है कि हम मास को ना हम क्रिएट कर सकते हैं और ना ही इसको हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं किसी केमिकल रिएक्शन में, ओके। तो ये हम सबका होता है law of conservation of mass, ठीक है। चलो देखते हैं इसको। It state that mass can neither be created, mass can neither be created created nor be destroyed destroyed in a chemical reaction, ठीक है, इन अ केमिकल रिएक्शन। देखो कैसे, जैसे सपोज करो कि एक मैंने क्या ले लिया है इधर, एक मैंने इसमें ले लिया है, एक इसमें मैंने डाला है हाइड्रोजन, ठीक है, और इसमें मैंने डाला है क्लोरीन। तो हाइड्रोजन मैं इधर कितना डाल रहा हूँ, इधर मान लो मैं इधर फाइव हाइड्रोजन डाल दे रहा हूँ, ठीक है, फाइव मतलब एटम हाइड्रोजन के ले रहा हूँ इधर, और इधर मैंने क्लोरीन लिया है तो इसको भी मैंने कितना ले लिया है, इसको भी मैंने फाइव लिया है, ठीक है। तो ये जितना मैंने यहाँ पे डाला, जितना एटम यहाँ, यहाँ पे हाइड्रोजन का डाला, जितना एटम क्लोरीन का डाला, तो सेम इतना ही अमाउंट में आपका देखो इधर अब हाइड्रोजन जब इधर आएगा तो बताओ हाइड्रोजन और क्लोरीन यहाँ पे आ गया आपका, इधर आया, ये हाइड्रोजन क्या बताओ इधर फाइव होगा, तो चलो फाइव तो आ रहा है तो समझ में आ रहा है क्योंकि फाइव एटम ऑफ हाइड्रोजन इधर था, फाइव एटम ऑफ हाइड्रोजन इधर था। मैंने यहाँ पे फाइव क्लोरीन, क्लोरीन के मैंने फाइव एटम लिए थे, तो यहाँ पे टेन क्लोरीन का एटम हो गया। तो बताओ क्या यह पॉसिबल है? हम सबका स्टेटमेंट क्या बोल रहा है इसका, law of conservation of mass, जिन्होंने एंटोइने लॉइजर और प्राउस्ट ने दिया। It states that mass can neither be created nor be destroyed in a chemical reaction. मतलब मास को हम ना क्रिएट कर सकते हैं ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं किसी केमिकल रिएक्शन में। तो ये जब दोनों आपस में फॉर्म करेंगे, फाइव एटम ऑफ हाइड्रोजन है और क्लोरीन है, तो ये फॉर्म क्या करेगा इधर बन के, ये एच सी एल बनाएगा, ठीक है, एच सी एल मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनाएगा। तो यहाँ पे फाइव एटम ऑफ हाइड्रोजन तो समझ में आ रहा है, लेकिन ये टेन कहाँ से आ जाएगा, क्योंकि आप इधर फाइव एटम ऑफ क्लोरीन डाले हो तो ये भी कितना हो जाएगा, ये भी फाइव होगा, तो ये बनेगा क्या हम सबका निकल के, ये फाइव एच सी एल। आप बोलोगे वाह सर सही है ये, क्योंकि फाइव एटम ऑफ हाइड्रोजन इधर भी था, फाइव एटम ऑफ क्लोरीन इधर भी था, ठीक है। तो ये जब दोनों आपस में केमिकली जब कंबाइन करेंगे तो इसका मास जितना होगा सेम इसका भी मास आएगा। बात समझ में आई? तो इसलिए इसको बोला गया mass can neither be created nor be destroyed in chemical reaction. जितना इसका मतलब, जितना हम जान लो कि एक मशीन में हम जितना हाइड्रोजन डालेंगे उतना ही हाइड्रोजन मशीन के बाहर भी निकालेगा, ठीक है। तो यही हम सबका ये बोल रहा है law of conservation of mass, ठीक है। नहीं समझ में आया? चलो और इसको डीपली हम समझते हैं। It means, it means मतलब इसका मतलब during a chemical reaction, during a, during a chemical reaction, okay, during a chemical reaction the sum of, during a chemical reaction the sum of the masses of reactant, the sum of, the sum of the masses of, the sum of the masses of reactant and product, and products remains unchanged, remains unchanged. मतलब it means, मतलब इसका मतलब क्या कह रहा है, ड्यूरिंग ए केमिकल रिएक्शन, कोई भी अगर केमिकल रिएक्शन अगर हो रही है हम सबकी, तो the sum of the, the sum of the, the sum of the total masses of reactant, यहाँ पे मैं टोटल लिख दे रहा हूँ, total masses of reactant and product remains unchanged. मतलब अगर सोचो, चलो इसको समझाते हैं, देखो इधर एक हमने लिया, एक इसको ले लिया ये, ठीक है, और ये दोनों आपस में, और इसको मैंने ले लिया बी, ये दोनों आपस में क्या कर रहे हैं, कंबाइन कर रहे हैं, तो ये फॉर्म कर रहे हैं मिलके, ये बना रहे हैं सी प्लस डी, ठीक है। तो ये देखो इसका ये का, ये का मैंने, ये को मैंने ले, ये को मैंने ले रहा हूं इधर वन के जी, ठीक है, और बी को मैंने ले लिया टू के जी, ठीक है। ये एक को मैंने ये को लिया वन के जी और बी को ले लिया मैंने टू के जी। अच्छा, ये दोनों जब आपस में फॉर्म करेंगे, मतलब जब आपस में केमिकली कंबाइन करेंगे, तो यहाँ पे बनाएंगे कितना, टोटल बनाएंगे ये फोर के जी। नहीं समझ में आया, समझो इसको क्या बोल रहा है इधर। It means during a chemical reaction the sum of the total masses, the sum of the total masses of reactant, ठीक है, मतलब टोटल मास इसका, देखो ये तो केमिकल रिएक्शन है, आप जान रहे हो, इतना मैं बताया हूं। ये प्लस बी को ये आपस में केमिकली कंबाइन करेगा तो फॉर्म करेगा सी प्लस डी, रिएक्टेंट है प्रोडक्ट बनाएगा, जाहिर सी बात है, ओके। तो यहाँ पे बोला it means during chemical reaction, एक केमिकल रिएक्शन हो रही है इसके दौरान the sum of the total masses of reactant, इसका टोटल मास, रिएक्टेंट का टोटल मास, तो दो एक तीन, ठीक है, एंड प्रोडक्ट रिमेन अनचेंज्ड। तो इसका जितना टोटल मास होगा रिएक्टेंट का, जितना टोटल मास किसका होगा रिएक्टेंट का, प्रोडक्ट का भी उतना ही मास होगा। यहाँ पे लिखा है एंड प्रोडक्ट रिमेन अनचेंज्ड, मतलब जिसका इत, इसका इतना मास होगा, ठीक है, जितना मतलब हम ऐड करेंगे इसका मासेस जितना आएगा उतना प्रोडक्ट का भी होगा। तो देखो दो एक तीन ये आपस में जुड़ेंगे ना, तो इसका टू के जी इसका वन के जी, तो कितना टोटल बनेगा तीन, तो यहाँ पे आया है चार ना, तो ये गलत रहेगा, यहाँ पे कितना आएगा आपका थ्री के जी आएगा, यहाँ पे थ्री के जी। अच्छा ये क्या हुआ, ये आपका है बेटा रिएक्टेंट, ये आपका है रिएक्टेंट, ये आपका है प्रोडक्ट, ये आपका है प्रोडक्ट। एक पॉइंट हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि हम यहाँ पे लिख दें अगर इधर mass of reactant is equal to mass of product, ये हमेशा याद रखना, ठीक है। मास ऑफ रिएक्टेंट, एम आर क्या है यहाँ पे, mass of reactant is always equal to mass of product. इतना बात समझ में आई? तो ये हम सबका था law of conservation of mass, ठीक है। एक बार फिर से मैं समझा दे रहा हूँ। Law of conservation actually, law of conservation of mass actually में ये बोल क्या रहा था, देखो it states that mass can neither be created nor be destroyed in a chemical reaction. हमने एक ग्लास में क्या लिया है, मैंने हाइड्रोजन और क्लोरीन को ले लिया, तो हाइड्रोजन को मैंने लिया फाइव एटम, ठीक है, हाइड्रोजन का मैंने पांच एटम ले लिया, इसका भी क्लोरीन का भी पांच एटम ले लेता हूं। ये जब केमिकली जब कंबाइन करेंगे आपस में तो बनेगा क्या, एच सी एल। लेकिन क्या ये एच सी एल यहाँ पे टेन बन जाएगा, मतलब।
फाइव एटम मैंने इसमें हाइड्रोजन लिए थे, फाइव फाइव इसमें क्लोरीन इसमें भी लिया था मैंने, क्लोरीन का भी फाइव एटम मैंने लिया था, ठीक है। तो ये यहाँ पे बताओ टेन एटम ऑफ हाइड्रोजन बन जाएँगे या फिर टेन एटम ऑफ क्लोरीन बन जाएँगे? नहीं, क्योंकि आप जानते हो mass can neither be created nor be destroyed in ये केमिकल रिएक्शन, मतलब इसके मास को, मतलब इनका दोनों का मास इक्वली ही आएगा। तो यहाँ पे फाइव एटम ऑफ हाइड्रोजन होगा और फाइव एटम ऑफ क्लोरीन होगा। तो ये हम सबका बोल रहा था law of conservation of mass. ये नहीं समझ में आया तो इसको समझो। It means during a chemical reaction, किसी केमिकल रिएक्शन के दौरान जैसे ये प्लस बी फॉर्म किया, बनाया सी प्लस डी, ये, ये प्लस बी क्या है, रिएक्टेंट है, ठीक है। सी प्लस डी क्या है, प्रोडक्ट है। जैसे मैं अपनी अगर हम सबकी अगर बात किया जाए तो ऐसे बड़े प्रोफेसर वगैरह बोलते हैं we are product of sexual reproduction, ठीक है। तो इसको अगर अब अभी प्रोडक्ट रिएक्टेंट प्रोडक्ट हो गया, मेल, मेल में स्पर्म, ठीक है, और फीमेल में ओवम, दोनों अगर मीट करेंगे तो ये रिएक्टेंट हो गया। प्रोडक्ट क्या बन गया आपका, न्यू बेबी जो बॉर्न होता है, ठीक है। तो we are product of sexual reproduction, okay. तो वो तो बायोलॉजी का टर्म है, उसको छोड़ो, इधर इधर आते हैं। तो ये दोनों ये रिएक्शन चल रहा है, ठीक है। The sum of the total masses of reactant, इन दोनों का क्या है, ये, ये प्लस बी आपस में, ये रिएक्टेंट का टोटल मास, ठीक है, प्रोडक्ट के मास के बराबर होगा। मतलब यहाँ पे जितना मैंने बताया कि जितना मशीन में हाइड्रोजन डालोगे उतना ही हाइड्रोजन मशीन बाहर भी कर देगा। बात समझ में आई? तो ये हो गया हम सबका law of conservation of masses. Note करो, फिर आगे चलते हैं, ओके। नोट करो, नोट करो, नोट करो, करो करो करो। तो I hope I hope I hope I hope इतना हो गया होगा। अब हम चलते हैं लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, क्या बोलता है वो, ठीक है। अच्छा, इस, इसको दिया किसने, law of conservation of mass, ठीक है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन दिया किसने था, बताओ बताओ। गलत बात नहीं तो मैं बुरा मान जाऊँगा, चलो बताओ, पॉज करो वीडियो, कमेंट में बताओ। चलो मैं ही बता दे रहा हूँ, आपने मुझे पता है अच्छे बच्चे हो, बता दिए होंगे आप सब। किसने दिया था, Antoine Lavoisier and Joseph Proust ने दिया था, ठीक है। तो हम दूसरा पढ़ते हैं, पहला तो हम सबका हो गया, ठीक है। I hope अच्छे से समझ में आपको आया होगा। आगे बढ़ते हैं। आपकी बॉडी ऐसे हो जाती है ना कि हम सबके बॉडी में ऐसा कुछ चीज़ें ऐसी पाई जाती हैं कि हम सब क्या करते हैं, वातावरण के हिसाब से अपने आप को उसमें एडॉप्ट कर लेते हैं। जैसा कि मेरे को क्या होता था ना, जब पहले लेक्चर में बनाता था मुझे नींद आती थी, अब एक बजने वाले हैं लेकिन अब हल्का सा भी नींद नहीं आ रही है, ठीक है। तो ऐसा हम सबकी बॉडी में ऐसा पाया था कि हम जिस हिसाब से अगर कहीं कहीं भी अगर हम सब रहे ना, तो हम सबकी बॉडी उसी इन्वायरमेंट अपने इन्वायरमेंट में अपने आप को एडॉप्ट कर लेती है, ओके।
चलो देखते हैं, तुम सब तो मुंह बाके सोए हुए होंगे, एक बज ही रहे होंगे, ठीक है। अच्छा क्या होता है ना, बोल, अच्छा आप बोल बोल के पढ़ते हो ना, नींद बहुत कम आती है। मैं देखो, देखो मैं बोल बोल के <laughs> मैं बोल बोल के लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। ऐसा तो होगा नहीं कि मतलब ऐसा ही कर दूँ मैं रिकॉर्ड बिना बोले ही, ठीक है। तो जब बोलते हो ना तो नींद तुरंत भाग जाती है, तो मुझे हंड्रेड परसेंट पता है, ठीक है। तो ये होता है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, ठीक है। चलो तो हम सबका पॉइंट पे आते हैं। दूसरा क्या है हम सबका, लॉ ऑफ क्या है, constant proportion, law of constant, law of constant proportion था हम सबका, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। अब चलो देखो ये क्या बोलता है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन हम सबका क्या बोलता है, चलो देखेंगे इधर। इसमें बोलता है it state that in a chemical substance the element are always present in definite proportion by mass, ठीक है। ये क्या बोल रहा है, पहले हम थियरी लिखते हैं। It state that in a chemical reaction, it states that in a, in a chemical reaction, ठीक है, it state that in a chemical reaction the element are always present, the element are always present, ठीक है, element are always present definite proportion by mass, ठीक है, definite, definite proportion, definite proportion by mass. देखो क्या बोल रहा है ये, it state that in a chemical reaction, sorry chemical reaction यहाँ पे नहीं होगा, केमिकल यहाँ पे सबस्टेंस होगा, ठीक है, केमिकल सबस्टेंस, केमिकल सबस्टेंस। देखो इधर law of, uh, law of constant proportion क्या बोलता है, it states that in a chemical substance, ठीक है, the element are always present definite proportion by mass. देखो ध्यान से देखो ये बोल क्या रहा है, it state that in a chemical substance, मतलब कोई भी केमिकल सबस्टेंस है, हम एग्जांपल में अप-, आपका ले, ले रहे हैं, इधर एग्जांपल में ले रहे हैं, ले रहे हैं एच टू ओ, ठीक है, एच टू ओ अगर हम ले रहे हैं इसमें, तो देखो इसमें क्या होगा, इसमें मैंने क्या ले लिया है, एच टू और वो मैंने लिया है, तो इसका मतलब क्या है, मैंने टू एटम किसके लिए हैं? हाइड्रोजन के। टू एटम किसके लिए हैं? हाइड्रोजन के। और ये क्या है? ऑक्सीजन। तो मैंने लिए हैं वन एटम किसके लिए हैं? ऑक्सीजन के। मैंने वन एटम इसके किसके लिए लिए? ऑक्सीजन के। बात समझ में आ रही है? टू एटम हाइड्रोजन का हो गया और एक एटम ऑक्सीजन का हो गया। अच्छा, तो हम आप मैं मतलब अभी आप सब नहीं जानते होंगे, चलो बता रहे हैं आपको। हाइड्रोजन का मास होगा वन you, one you. अच्छा सर you क्या आ गया? यू को हम बोलते हैं unified mass, unified mass. Sir ये यूनिफाइड मास क्या होता है? ये एटम को इससे मेजर किया जाता है यूनिफाइड मास में। आप सोचो एटम कितना एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, ठीक है, और उसको हम, उसको भी हम मेजर कर सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं यू या फिर बोलते हैं ये एम यू। तो अभी आगे देखते हैं हम, ठीक है। और ऑक्स तो हाइड्रोजन का मास है, हाइड्रोजन का मास कितना होता है? वन you होता है। ऑक्सीजन का मास यही होता है आपका सिक्सटीन you, ठीक है, सिक्सटीन you. और यू का मतलब यूनिफाइड, यूनिफाइड मास होगा, ओके। अच्छा, तो हमने लिया क्या है? एच टू ओ हमने लिया है, बात यही तो है। तो इसमें हमको देखना है कि मास प्रोपोर्शन इसका होता कितना है, ठीक है, या कोई भी अगर वाटर हो तो उसका आ, मतलब मास प्रोपोर्शन कितने मतलब रेशियो में उसमें प्रेजेंट होते हैं। तो इधर देखो, यहाँ पे कितना है, टू एटम ऑफ हाइड्रोजन है, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू you, ठीक है, क्योंकि आप जानते हो मास कितना होता है हाइड्रोजन का वन, तो यहाँ पे टू है, तो चूंकि हम यहाँ पे टू लिखेंगे, ठीक है, रेशियो। यहाँ पे ऑक्सीजन का मास कितना होता है, सिक्सटीन you, ठीक है। अच्छा, इन दोनों को आपस में कट करो, कितना आया, टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, ठीक है। तो आया कितना, वन रेशियो एट आ रहा है, कितना आया है, वन रेशियो एट। तो वाटर का, वाटर का mass proportion means H two O का मास प्रोपोर्शन हमेशा क्या होगा, इधर हमेशा इधर one ratio one is to eight ही आएगा हमेशा। अब इससे आपको क्या पता चला इधर कि आप दुनिया में से कोई भी किसी भी समंदर का, ठीक है, या कोई भी आप नदी का या कोई भी तालाब का, उसमें में से आप उसका कोई भी बूंद ले लें तो उसका जो मास प्रोपोर्शन होगा वन इज टू एट आएगा, वन रेशियो एट आएगा। ये हमेशा के लिए, आप चाहे पे आप चंद्रमा पे चले जाएं, अगर वहां पे भी अगर मान लो आपको पानी मिल गया, ठीक है, तो वाटर है तो उसका मास प्रोपोर्शन हमेशा उसका कितना होगा, इतना ही फिक्स होगा, वन रेशियो एट। अब बोलेंगे कि सर गटर का पानी थोड़ा अलग होता है, गंदा होता है, तो क्या उसका अलग होगा, क्या उसका फाइव इज टू टेन आएगा? नहीं, उसका भी वन रेशियो एट आएगा, ये कांस्टेंट मानी जाती है, ठीक है। तो यही इसमें बोला गया था, it state that in a chemical substance, ठीक है, the element are always present in definite proportion by mass, ठीक है। तो वाटर का आप हमेशा याद रखना वन इज टू एट होता है। इसके मैं कुछ आपको एग्जाम्पल बता दे रहा हूँ।
एग्जाम्पल में आपका हो जाएगा, आप आइस वाटर ले लो, आइस वाटर, तो इसका मास प्रोपोर्शन कितना होगा, one is to eight, one ratio eight, आप जानते हो, ठीक है। दूसरा आपका क्या होगा, इधर आप रिवर का आप वाटर ले सकते हो, नदी का, ठीक है, ये बर्फ का है, ये बर्फ का पानी है, ठीक है, ये रिवर का वाटर है, इसको भी आप ले लेंगे तो इसका भी कितना आएगा, नहीं यहाँ पे आएगा, मैं बता रहा हूँ ten is to eighty, ten is to eighty आएगा क्या, नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि आप जानते हो मास प्रोपोर्शन हमेशा क्या होता है, हमेशा हमेशा के लिए ये कांस्टेंट रहता है। तो वाटर, कोई भी वाटर हो मैंने बताया, तो उसका वन इज टू एट ही आएगा, ठीक है। बात समझ में आई, ठीक है, बोल दो यार, अरे जरा बोल दो, बोल दो, आई कि नहीं आई? नहीं, तुम सब नहीं बोल रहे हो, ठीक है, चलो ठीक है, नहीं समझ में आई ना, पीछे से करके देखना इसको। I think इतना अच्छे से समझाया हूँ, समझ में जरूर आया होगा, ठीक है। तो कमेंट करके बताना कैसा लग रहा है, ठीक है, वीडियो। और मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में, इसी का हम दूसरा लेक्चर लेके आएंगे। अभी तो ये बस स्टार्टिंग है, ठीक है, इतनी जल्दी क्या है, अभी तो ये स्टार्ट हो रहा है, ओके। तो धीरे धीरे हम ऐसे टॉपिक टू टॉपिक समझते चलेंगे। तो कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, and thanks for watching, see you again next time, bye bye bye, ठीक है। मिलते हैं दूसरे लेक्चर में, बाय बाय बाय। नहीं, इससे भी ये आपके हथियार हैं, नहीं आपके नहीं, ये मेरे हथियार हैं, आपके हथियार पेन है, आप भी ऐसे बन जाएंगे, ठीक है, बाय बाय।